काजल हिंदुस्तानी की और सिभारत माता की जय वंदे मातरम क्या आप जानते हैं आजाद भारत की चार बड़ी और बहेंकर भूले क्या थी? ये भूले थी कि हमने सिक्षा एसाईयों के भरोसे छोड़ दी और इतिहास को कम्यूनिस्ट के हाथों दे दिया हमने फिल्मे जिहादियों के हाथों दे दी और इस देश को नहरुगांधी परिवार के हाथ में दे दिया ये च्यार भूले इतनी बड़ी थी कि हजारों वर्षों का हमारा गौरव साली इतिहास किस तरह से systematically पिछले सतर सालों में मिटाया गया के सिक्षा के माध्यम से पूरी की पूरी एक सिविलाइजेशन को खत्म करने का सड्यंत्र रचा गया मुगल भारतिय बन गए और भारतिय काफिर बन गए अकबर सहिशनु बन गया और चत्रप्रती महाराज शिवाजी फासिस्ट बन गए अफगानी आकरंतों की उलादे कश्मीरी बन गई और कश्य प्रिशी की भूमी कश्मीर में जन्मे कश्मीरी पंडित अपने ही देश में शरनार्थी बन गए भारत को लूटने वाली यूरोपियन देश अमीर बन गए और भारतिय गरीब बन गए अंग्रेजों की चाटुकारिता करने वाले नहरू देश के प्रधानमंत्री बन गए और देश के लिए लड़ने वाले बात्रभूमी के लिए लड़ने वाले वीर सावर कर क्रिमीनल बन गए माओवादी बुद्धी जीवी बन गए और बुद्धी जीवी को भक्त का टाइटल दे दिया गया टेररिस्ट एक्टिविस्ट बन गए और सेना हत्याचारी बन गई कन्वर्जन सेकूलर हो गया और री कन्वर्जन कम्यूनल हो गया योगा साइंटिफिक हो गया और योगेज अंसाइंटिफिक हो गया प्रॉपोगेंडा को सत्य बताया गया और जूट को इतिहास में जगय मिल गई कि अकबर तो एक महान लीडर था टुस्टे करन की राजनीती को प्रोथसहन मिला और सबका साथ सबका विकास फासिवादी हो गया फत्रकार विकाओ हो गया और मेरे जैसे सकते बताने वालों को हेट मॉंगर्स कहा जाता है जैश्री राम कंजर्वेटिव हो गया और भारत तेरे टुकडे होंगे इंशा अल्ला इंशा अल्ला लिप्रल हो गया तो for the sake of country act now and learn to be unapologetic भारत माता की जैपन्दे मातरम